बीर्मो कोईला एंचल के कथारा इस्तित ओफिसर्स क्लब में छेत्रिय समाज के दुवारा विचार घोस्टी का आयोजन किया गया बीर्मो कोईला एंचल के कथारा इस्तित ओफिसर्स क्लब में छेत्रिय समाज के दुवारा विचार घोस्टी का आयोजन किया गया इसायोजन में मुख्यतिती के रूप में शिवहर विधायक चेतन आनंद शामिल हुए जिनका भव्वे स्वागत मंच के दुवारा पुश्प गुच भेट कर और फूलों का हार पहना कर किया गया साथ ही शौल ओडा कर सम्मानित किया गया कारिकरम के अधिक्षिता साथ सदस से टीम दौरा किया गया वही कारिकरम के शुरुवात सभ्यता और संस्कृति के मदे नजर शंक नाध कर की गई पत्रकारों से बाचीत के करम में चेतन आनंद ने बताया कि मेरे पिता को जूटे केस में फसा कर जेल में डाल दिया गया 14 साल से जिस मामले में मेरे पिता जेल में बंध है उसमें वह थे भी नहीं इसलिए अन्याय के खलाफ न्याय की गुहार लगाने के लिए आगामी 29 जनवरी को बिहार के पटना में गर्जना रैली रखी गई है जिससे सफल बनाने के लिए बेर्मो को लैंचल के छत्रिय समाज के लोगों को आमंत्रत करके आपके बीच आया हूँ साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे पिता आनंद मोहन की सम्मान जनक रिहाई की मांग को लेकर उक्त गर्जना रैली किया जाएगा प्रात हादर पनियूस के लिए बोकारो सविश्व कर्मा भारती की रिपोर्ट